हिमाचल सरकार के पास कोरोना से बचाओ के लिए वैक्सीन नहीं है जबकि लोगों को महमारी के प्रती जागरूप करने के लिए मौक्डिल की जा रही है प्रदेश में करीब 30 लाख लोगों को बूस्टर डोज लगाई जानी है स्वास्ति भाग ने केंडर को इस बारे में अवगत करा है लेकिन वैक्सीन की सप्लाई नहीं मिली है वश्ट 2011 की जनगर्णा के अनुसार प्रदेश की जन संक्या 68,64,602 है इन में से 49 फीजदी लोगों को बूस्टर डोज लगाई जानी है प्रदेश में सक्री मरीजों का आंकडा करीब 2000 पहुँच गया है एक सब्ता के भीतर प्रदेश में 7 लोगों की मौत हो चुकी है मास्क, सैनिटाइजर आदी की विवस्था करने को कहा गया है विभाग का दावा है कि जीलों में कोरोना से निपटने की पर्यात विवस्था की गई है स्वास्त विभाग के निपटने को लेकर स्वास्त विभाग अलर्ट है स्वास्त विभाग को वैक्सीन का इंतजार है कोरोना के बड़ते मामलों की बीच सिक्षा विभाग ने भी चात्र चात्राओं को मास्क पहन कर स्कूल आने के लिए कहा इसके अलावा ध्यापकों को निर्देश दिये हैं कि स्कूलों में भीड एकत्र ना होने दे, स्कूल और आसपास सफाई रखने के भी निर्देश दिये गए सरकार ने लोगों से अस्पताल में भीड न जुटाने की अपील की है असपतालों में डॉक्टर, पेरा मेडिकल स्टाफ और लोगों को मास्क पहनना अनिवार किया गया है